सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों यदि आप अपने मोबाइल के अंदर गेम खेलते हो ना, तो आज मैं आपको इस वीडियो में दो अल्टीमेट सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताने वाला हूँ जो कि आपके मोबाइल में है लेकिन आपको नहीं पता है, जिसको आप जब आप अपने मोबाइल में कोई भी गेम खेलते हो, चाहे कितना बड़ा हो चाहे कितना छोटा हो, कुल मिलाकर गेम है, जब आप अपने मोबाइल में कोई भी गेम खेलते हैं तब आप उन दो सीक्रेट ट्रिक का यूज यदि करेंगे तो आपको बहुत सारे फायदे मिलने वाले हैं गेम खेलते हुए। वो दो फायदे कौन से हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, इसलिए कहता हूं दोस्तों वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, वीडियो को समझना और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करना इस वीडियो को जो भी गेम खेलते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको मैंने बताया है इस वीडियो के स्टार्टिंग में, इस वीडियो में मैं आपको दो अल्टीमेट सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं यदि आप अपने मोबाइल में कोई भी गेम खेलते हैं। ये दोनों के दोनों ट्रिक दोस्तों आपके बहुत ज़्यादा ज़िंदगी भर काम आएगी। दोनों ट्रिक के अलग अलग मायने होंगे, लेकिन जब आप गेम खेलेंगे तो जब आपको इसका ट्रिक का ज़्यादा फायदा जो है मिलने वाला है। अब ट्रिक क्या है थोड़ा ध्यान से समझना, यदि आप अपने मोबाइल में गेम खेलते हैं तो दो, दोनों ट्रिक को थोड़ा ध्यान से देखना। पहले ट्रिक के लिए आप क्या काम करेंगे, अपने मोबाइल के यहाँ पर सेटिंग में चले जाएंगे। जब आप इस तरीके से अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाते हो तो आपको यहाँ पर सबसे नीचे जाकर एक ऑप्शन मिलता है अबाउट फ़ोन के नाम से। आप अबाउट फ़ोन वाले सेटिंग में चले जाएंगे। अबाउट फ़ोन वाले सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन का। सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाएंगे। अब यहाँ पर आपको दोस्तों एक ऑप्शन मिलता है बिल्ड नंबर का। बिल्ड नंबर पर आप सात बार क्लिक करेंगे, one two three four five six seven. यदि आपके पास एम आई का सेट है तो आपको एम आई वर्जन में जाना है। एम आई वर्जन के अंदर आपको बिल्ड नंबर या फिर वर्जन मिलेगा लिखा हुआ, उस पर आप सात बार क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में यहाँ पर अब क्या होगा दोस्तों, एक नई सेटिंग ओपन हो जाएगी। वो नई सेटिंग कौन सी होगी, यदि आप अब अपने मोबाइल की दोबारा से सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा डेवलपर ऑप्शन के नाम से। यदि आपके पास कोई और अलग मोबाइल है तो आपको जाना है एडिशनल सेटिंग में। एडिशनल सेटिंग के अंदर डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, या फिर आपके मोबाइल में जो एक्सेसिबिलिटी सेटिंग रहती है ये वाली, इसके अंदर आपको डेवलपर ऑप्शन का जो नया सेटिंग है वो आपको मिल जाएगी। या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पर सर्च कर सकते हो ऊपर की साइड डेवलपर ऑप्शन, तो जो भी सेटिंग वो होगी वो आपका मोबाइल आपको निकाल कर दे देगा। कुल मिलाकर आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है। जैसे मेरे मोबाइल में सबसे नीचे आ गया डेवलपर ऑप्शन, यहाँ पर चले जाना है। अब दोस्तों यहाँ पर ही आपको दो ट्रिक को यूज करना है जब आप अपने मोबाइल में गेम को प्ले करते हो। सबसे पहले क्या ट्रिक है ध्यान से देखना। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर चलते जाना है, नीचे जाना है, नीचे जाना है।
चलते जाना है, यहाँ पर चलते जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, ओके, जहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाता है विंडो एनिमेशन स्केल। इसको आप पॉइंट फाइव एक्स करेंगे। ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल इसको आप पॉइंट फाइव एक्स करेंगे। एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल इसको आप पॉइंट फाइव जो है कर देंगे। इन तीनों स्केल को यहाँ पर इनके बाद में स्केल लिखा हुआ है, इन तीनों स्केल्स को पॉइंट फाइव पर आप सेट करेंगे। ये आपको पहले ट्रिक लगानी है, फायदा क्या होगा अभी बताऊंगा। इसके साथ ही साथ आपको दूसरी ट्रिक यूज करनी है यहीं के यहीं। वो क्या है, अब आप थोड़ा ऊपर जाएंगे, ऊपर जाएंगे, यहाँ पर दोस्तों अब आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। हम्म, थोड़ा ऊपर जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो एक ऑप्शन है ग्राफिक्स ड्राइवर। ये आपके गेम के लिए है, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप कोई गेम प्ले करते हो या फिर कोई एप्लीकेशन को यूज करते हो तो उसके जो ग्राफिक्स ड्राइवर है, आपका मोबाइल उसकी जो परफॉर्मेंस है किस तरीके से बूस्ट करे, जिससे कि उसमें कोई हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम ना आए और आपका मोबाइल मतलब फुल स्मूथली गेम को जो है प्ले करे, चाहे आपके पास कैसा भी मोबाइल हो। तो आपको यहाँ पर करना क्या है, इसको सबसे पहले ऊपर से ऑन करना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर जैसे मेरे पास एक गेम है free fire, ओके, तो जो भी आप गेम खेलते हो, जैसे मैं free fire प्ले करता हूँ तो यहाँ पर free fire पर जाता हूँ, ये डिफ़ॉल्ट होगा। यहाँ पर आपको करना है सिस्टम ग्राफिक्स ड्राइवर। तो जैसे इस पर क्लिक किया, अब आप देख सकते हो free fire के नीचे आ गया सिस्टम ग्राफिक्स ड्राइवर। अब जो हमारे सिस्टम के अंदर ग्राफिक्स ड्राइवर है वो free fire को प्ले करने के लिए यूज होंगे, जो कि हमें बहुत ही अच्छी क्वालिटी में और बहुत ही अच्छा स्मूथली परफॉर्मेंस देंगे हमारे मोबाइल के अंदर। ओके, जो हमने पहले सेटिंग ऑन की थी जिसमें हमने पॉइंट फाइव एक्स स्केल बढ़ाए, वो हमारे ट्रांजिशन स्केल्स को कम कर देंगे, यानी कि उनको इंक्रीज कर देंगे, बहुत ही फास्ट बना देंगे। और जो हमने ड्राइवर यूज किए अब ये हमारे जो पर्सनल मोबाइल के ड्राइवर है उनको यूज करेंगे, नो कि डिफ़ॉल्ट। ओके, तो आपको जो भी गेम खेलते हो ग्राफिक्स ड्राइवर में जाके उस ऐप के, जैसे यहाँ पर कोई भी ऐप है, सिस्टम ग्राफिक्स ड्राइवर पर आपको क्लिक करना है जो भी आप गेम खेलते हो। उसके बाद जब आप गेम प्ले करेंगे आपका जो गेम होगा वो हैंग नहीं होगा, बहुत ही स्मूथली प्ले होगा और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। हैवी ग्राफिक्स में आप जो है गेम को प्ले कर लेंगे बहुत ही आसानी से। बस आपको ये दो ट्रिक जो है अपने मोबाइल में यूज करनी है। तो है ना दोस्तों, बहुत ही कमाल की ट्रिक दोनों, यदि आप अपने मोबाइल में गेम प्ले करते हो। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, कुछ नया सीखने को मिला होगा तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करना। तो यही था इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।